सर्दियों का मौसम आते ही गोभी के पराठे खाने का मन करता है दोस्तों, क्योंकि सर्दियों के मौसम में गोभी खूब आती है और इस टाइम गोभी बहुत सस्ती भी है। तो आज हम आपके लिए लाए हैं गोभी के पराठे बनाने की रेसिपी दोस्तों। इसको हमने बहुत ही आसानी से बनाया है, वो भी झटपट बनाया है। तो आप सभी लोग हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तो चलिए हम सब लोग बनाते हैं गोभी के पराठे। तो यहाँ पर मैंने एक गोभी ले ली है और इसको मैंने छोटा-छोटा काट लिया है। छोटा-छोटा आप काट लीजिए, चाहे तो आप कद्दूकस की मदद से भी इसको घिस लीजिए। अभी हमने गोभी को धोया नहीं है तो धोएंगे हम काटने के बाद। इसको पहले हम छोटा-छोटा काटेंगे, उसके बाद हम इसको धुलेंगे। तो आप चाहें तो कद्दूकस की मदद से भी इसको छोटा-छोटा काट लीजिए, क्योंकि छोटा-छोटा काटेंगे तो आपके पराठे बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर पूरा काट लिया है फूल। और अब हमने लहसुन ले लिया है, चार से पाँच कलियाँ ली थी हमने, छोटा-छोटा इसको काट लिया है। दो हरी मिर्चें हमने ली है और इसको भी हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई पे हम एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे, बहुत ज़्यादा तेल हम नहीं डालेंगे। अगर बहुत ज़्यादा तेल हो जाएगा हमारी सब्जी में तो हमारे पराठे अच्छे नहीं बनेंगे, इसलिए हमें थोड़े तेल में ही इस सब्जी को पकाना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लहसुन और हरी मिर्च को डाल देंगे। जब लहसुन और हरी मिर्च हमारा पकने लगेगा तो हम इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। आधा चम्मच के करीब हम इसमें जीरा डाल देंगे। तो पहले हमने जीरा नहीं डाला है ताकि हमारा, क्योंकि जीरा जल जाता है पहले ही डाल देने से, इसलिए हमने बाद में जीरा ऐड किया है। और यहाँ पर हमने थोड़ी सी हींग भी डाली थी। और अब हमने कटी हुई जो सब्जी थी उसको हमने धुल लिया है और धोने के बाद हमने इसको इसी तेल में डाल दिया है। और अब हम इसको चलाएंगे। चलाने के बाद हम इसमें नमक डालेंगे। स्वादानुसार आप इसमें नमक डालिएगा, क्योंकि ये सब्जी अभी पकने के बाद थोड़ी बचेगी, इसलिए नमक अपने स्वादानुसार आप डाल लीजिए। थोड़ा सा हमने यहाँ पर मसाला भी ऐड किया है, जिसमें हमारा धनिया, जीरा और लाल मिर्ची है, तो इसको भी हमने डाल दिया है। और डालने के बाद हम इसको चला देंगे। आप चाहें तो इसमें मसाला ना भी डालें तब भी आपके पराठे बहुत टेस्टी बनेंगे, लेकिन यहाँ पर मैंने थोड़ा सा मसाला ऐड कर दिया है। ज़्यादा कड़वा मैंने नहीं बनाया है। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप यहाँ पर लाल मिर्ची या हरी मिर्ची थोड़ी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अब हमने ढक्कन लगा दिया है। फिर हम दो मिनट के बाद ढक्कन को उठा लेंगे और इस सब्जी को चला देंगे। चलाने के बाद इस सब्जी को हम खुला ही पकाएंगे। लगभग छः मिनट तक हम इस सब्जी को खुला पकाएंगे, क्योंकि ये सब्जी हमारे छोटे टुकड़ों में कटी हुई है तो जल्दी पक जाएगी।
अब हमने आटा ले लिया है, दो कटोरी आटा हम ले लेंगे, गेहूँ का आटा है और इसको हम गूँथ लेंगे। जब तक हमारी सब्ज़ी पक रही है तब तक हम अपना आटा गूँथ कर रेडी कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा टाइट आटा हमको नहीं गूँथना है, जैसे कि हम रोटियाँ बनाते हैं मुलायम आटे से, उसी तरह से हमको मुलायम आटा तैयार करना है। इसको बहुत ज़्यादा टाइट हम नहीं करेंगे और बहुत ज़्यादा हम ढीला आटा भी नहीं रखेंगे, नहीं तो हमारे पराठे नहीं बनेंगे। तो हम बिल्कुल मुलायम मुलायम आटा गूँथ लेंगे। इसको बढ़िया से हम पानी डाल डाल के मुलायम करेंगे, आटे को गूँथेंगे। आटे को गूँथने के बाद हम इसको करीब 10 मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे ताकि ये हमारा आटा और सॉफ्ट हो जाए। तो देख सकते हैं कि ये हमने आटा बिल्कुल मुलायम मुलायम गूँथ लिया है और इसको अभी थोड़ी देर हम रखेंगे तो ये और अच्छा बन जाएगा। इधर हमने अपनी सब्ज़ी देख ली है, तो सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है, बिल्कुल तैयार है सब्ज़ी। और हम इसको गैस को बंद करेंगे और ये सब्ज़ी जो है इसको हम दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे, क्योंकि इसको सब्ज़ी को ठंडा भी करना है। ठंडी सब्ज़ी से ही हम पराठे बनाएँगे। ये स्टफिंग हमारी जो है ये बिल्कुल गर्म नहीं रहनी चाहिए, एकदम ठंडी हो जाएगी तभी हम इससे पराठे बनाएँगे, क्योंकि अगर ये गर्म रहेगी तो हमारे पराठे नहीं बनेंगे, सारे पराठे हमारे फट जाएँगे। इसलिए हम जो है इसको पहले प्लेट में निकाल करके ठंडा करेंगे और उसके बाद हम पराठे बनाने शुरू करेंगे। तो यहाँ पर हम पराठे बनाने जा रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ हमने थोड़ा सा आटा लिया है और इसको अभी हम हाथ की मदद से रगड़ रगड़ के थोड़ा सा मुलायम करेंगे। मुलायम करने के बाद हम छोटी छोटी सी लोइयाँ बना लेंगे। लोई जैसे कि हम रोटियाँ बनाते हैं उसी तरह की गोल लोई बना लेंगे। और लोई बनाने के बाद हम इसमें छोटा सा कटोरी का शेप देंगे, जैसे कि हम रोटियाँ बनाते हैं उसमें चुन्नट देते हैं, उसी तरह से हम इस लोई को भी कटोरी का शेप देंगे और इस कटोरी के अंदर ही हम स्टफिंग को भरेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं किस तरह से लोई की कटोरी बनाई जाती है। तो इस तरह से आप उंगलियों की मदद से कटोरी का शेप दे दीजिए लोई का। और अब इसी के अंदर आपको स्टफिंग भरनी है। तो आप देख सकते हैं स्टफिंग हमारी पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है और अब हम इसमें भर देंगे एक से डेढ़ चम्मच, दो चम्मच, जितनी बड़ी आपकी कटोरी हो उसी हिसाब से आप एक दो चम्मच इसमें स्टफिंग भर देंगे। वैसे तो ज़्यादा स्टफिंग भरेंगे तो आपके पराठे ज़्यादा अच्छे लगेंगे, लेकिन अगर आपकी कटोरी छोटी है तो आप उसमें एक चम्मच सब्जी को भर दीजिए और भरने के बाद इसको ऊपर से पूरी तरह से बंद कर दीजिए। इसी तरह से आप दूसरा वाला भी हम बना लेते हैं और बनाने के बाद हम इसको भी कटोरी का शेप देंगे और इसके अंदर भी हम सब्ज़ी भर देंगे। सब्ज़ी भरने के बाद हम इसको हल्के हाथों से बेलेंगे, बेलन की मदद से। पहले तो हमें सूखे आटे की भी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसको बेलने के लिए हमें सूखा आटा लेना होगा, क्योंकि ऐसे ये हमारे पराठे नहीं बनेंगे, बिल्कुल भी नहीं बनेंगे, चिपक जाएँगे। तो इसलिए हमें सूखा आटा भी लेना है। तो आप लोग देख सकते हैं ये दोनों लोई हमारी भर चुकी है स्टफिंग से और अब हमने सूखा आटा ले लिया है। सूखा आटा लेने के बाद इसको हम बेलन की मदद से हल्के हल्के हाथ से रोटी का शेप देंगे। आप इसको चाहें तो मोटा या चाहें तो पतला बेल सकती हैं। यहाँ पर हम इसको पतला बेलेंगे, जैसे कि हम रोटियाँ बनाते हैं उसी तरह से हम इसको पतला पतला बेलेंगे, क्योंकि बच्चे हमारे बिल्कुल मोटा पसंद नहीं करते हैं, इसलिए हमको गोभी का पराठा बहुत ही पतला बनाना रहता है। तो हम इसको बिल्कुल रोटी की तरह ही पतला पतला बेलेंगे। दोस्तों देख सकते हैं आप लोग कि ये हमारी बिल्कुल रोटी के बराबर पतला पतला पराठा बेल गया है। और इसको अगर आप सूखा आटा लगाकर बेलेंगे तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी और आपके पराठे बहुत अच्छे से बन जाएँगे। ये आप देख सकते हैं कि हमारा पराठा बनकर तैयार है और इसको हम दूसरी थाली में रख लेते हैं। दूसरा पराठा भी हम इसी तरह से बेल कर तैयार कर लेते हैं। आप ये पराठे चाहें तो अचार के साथ खाएँ या हरी चटनी के साथ खाएँ, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। चाय के साथ भी आप सुबह-सुबह इन पराठों को खा सकते हैं। अगर आप ऑफिस जाते हैं और सुबह-सुबह आप ये पराठे खा के जाते हैं तो यकीन मानिए आप चार से पाँच घंटे तक आपको बिल्कुल भूख नहीं लगेगी, आपका पेट भर जाएगा और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये हमारे पराठे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं और अब हम इनको एक एक करके जितने भी हमारे पराठे होंगे हम सारे बेल लेंगे, बेल कर तैयार कर लेंगे और उसके बाद हम एक एक करके इन सभी पराठों को सेंक लेंगे। सेकने का तरीका क्या है वो भी हम आपके साथ बिल्कुल ज़रूर शेयर करेंगे। तो ये हम पहले सारे पराठे एक साथ हम बना के रख लेंगे। इसी तरह से आप चाहें तो एक एक करके सेकते जाइए और बनाते जाइए और चाहें तो आप इकट्ठे भी सारे पराठे बनाकर रख लीजिए और उसके बाद सेकिए। तो यहाँ पर हम एक एक करके सारे पराठे बना लिए हैं और अब हम गैस पर तवा रख देंगे। तवा आप चाहें तो लोहे का रखें, नॉन स्टिक रखें, जैसा भी है आपके पास आप उसमें इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने नॉन स्टिक का तवा ले लिया है और इस पर हमने पराठा डाल दिया है और एक तरफ से हमने पलट दिया है। तेल लगाएंगे, तेल लगाने के बाद हम फिर से इसको पलट देंगे।
पलटने के बाद हम इसको एक बार और पलटेंगे क्योंकि हमें उलट पलट करके इस पराठे को पकाना है ताकि दोनों तरफ़ से ये अच्छे से पक जाए। बहुत सारे लोग इसको मोटा बनाते हैं। जब आप पराठे मोटे बनाएँगे तो ये पराठे आपके फूलेंगे, लेकिन यहाँ पर हमने बहुत ही पतले पतले पराठे बनाए हैं तो इसलिए ये पराठे हमारे फूल नहीं रहे हैं, लेकिन ये पक चुके हैं और ये खाने में कुरकुरे कुरकुरे से लगेंगे, बहुत टेस्टी लगते हैं कुरकुरे पराठे। तो आप चाहें तो अगर फूले फूले पराठे अगर आपको पसंद हैं तो आप इसको थोड़ा सा मोटा रखिए और अगर आपको कुरकुरे पराठे पसंद हैं तो इसको आप इसी तरह से पतले पतले बेलिए तो आप चाय के साथ गरम गरम खाएँगे या अचार के साथ गरम गरम खाएँगे तो ये बहुत अच्छे लगते हैं। ठंडा होने के बाद ये पराठे नहीं अच्छे लगते हैं और इसको आप गरम गरम ही खाएँगे तभी ये अच्छे लगेंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.